अगर आप टैरो में ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और इसी से ही रिलेटेड अगर आपके मन में कुछ सवाल हैं, कुछ डाउट्स हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, I also have a free webinar on this, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी सवाल हैं वो क्लियर हो जाएंगे, या फिर आप डायरेक्टली हमें स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं। तो जो भी आपके लिए कन्वीनियंट है वो आप कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए May 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि मई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आपकी क्या एनर्जीज होंगी, फाइनली मई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं May 2024 की Love Tarot Reading. चलिए taurus, आप लोगों के लिए देखें कि May 2024 में आपकी Love Life में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं page of swords and engagement. और ये कार्ड्स कहते हैं कि मन ही मन Partner के लिए बहुत एक प्यार मोहब्बत आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए एंगेजमेंट का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि आप उनके साथ लॉन्ग टर्म के लिए सोच रहे हैं, आप एंगेजमेंट, मैरिज, लिव इन उनके साथ चाहते हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि बहुत एक इमेच्योर एनर्जीज आपकी रह रही हैं, जहाँ पे थोड़ी सी एक इरिटेशन, थोड़ी सी एक फ्रस्ट्रेशन आप महसूस कर रहे हैं। और हो सकता है कि taurus आपका कम्युनिकेशन काफ़ी ब्लंट, काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड रह रहा है, आप किसी चीज़ को लेकर बहुत डिफेंसिव भी हो रहे हैं, थोड़े से ज़िद्दी, थोड़े से स्टबर्न भी आप हो रहे हैं। अगर आप भी ऐसी ही एनर्जीज कुछ टाइम से या मई स्टार्टिंग में पाएँ तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए जब हम इमेच्योर तरीके से चीज़ों को डील करते हैं या फिर इसी तरीके की एनर्जीज हो जाती हैं जो अभी मैंने आपको मेंशन करी, तो फिर इश्यूज मसले हो, होते ही होते हैं। और हो सकता है कि आपके अपने जस्टिफाइड रीजंस हों क्यों आप ऐसा महसूस कर रहे हैं, लेकिन फिर भी ये हल नहीं है। अगर कोई चीज़ आपको बॉदर कर रही है, Partner के साथ खुल के बात करें और उस चीज़ को कैसे सॉर्ट आउट कर सकते हैं उस पर फोकस करें। ब्लंट तरीके से बात करना या फिर इरिटेटेड रहना, फिर से मैं कहूँगी कोई हल, कोई सोल्यूशन नहीं है। एंड मिड मई के लिए यहाँ पे fatal event and king of swords के कार्ड्स कहते हैं, हो सकता है कि कुछ इशू, कुछ मसला या तो आपके पर्सनल फ्रंट में रह रहा है या आप दोनों के बीच में रह रहा है, जिसको लेकर आप थोड़े से मन ही मन परेशान हो रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए आप बहुत ही अथॉरिटी के साथ चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर लॉजिकली चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि मई मंथ में आपकी तरफ से इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स थोड़े से मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं। <clears throat> मिड मई तक आप काफ़ी लॉजिकल होते हुए दिख रहे हैं और उसके बाद थोड़े प्रैक्टिकल, थोड़े रियलिस्टिक होते हुए दिख रहे हैं। एंड मिड मई की खासकर अगर हम बात करें तो किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है थोड़े से कंट्रोलिंग, थोड़े से डोमिनेटिंग भी आप रह सकते हैं और बहुत लॉजिकली फिर से मैं कहूँगी चीज़ों को डील कर रहे हैं, माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, एक क्लैरिटी रखना चाह रहे हैं जो भी आप चाहते हैं उसी से ही रिलेटेड। एंड एंड में के लिए conflict and five of pentacles के कार्ड अगेन बहुत ही क्लियरली कहते हैं कि आपके और आपके Partner के बीच में या तो कोई कॉन्फ्लिक्ट हो रही है या फिर आपकी बड़ी इरिटेटेड वाली एनर्जीज जो हमने देखा स्टार्टिंग में वो कंटिन्यू कर रही हैं एंड में तक। यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट का कार्ड कहता है इसी वजह से या फिर अदरवाइज भी एक इरिटेशन, एक कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए कॉन्फ्लिक्ट लड़ाई को भी कहते हैं और जब हम किसी चीज़ को लेकर अपने मन में दुविधा में होते हैं, टू माइंड्स में होते हैं, तो वो भी कॉन्फ्लिक्ट वाली एनर्जीज होती हैं। तो यहाँ पर जनरल रीडिंग है और बहुत सारे taurus देख रहे हैं तो सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। डीपर लेवल के लिए मन ही मन एक कॉन्फ्लिक्ट वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। सरफेस लेवल के लिए फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है या तो आप Partner को इग्नोर कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं, या फिर आपको ऐसा लग सकता है कि आपके Partner उतना अटेंशन, उतना Love आपको नहीं दे रहे हैं, उनकी तरफ से कहीं एक रिजेक्शन वाली एनर्जीज हैं। देखिए रिजेक्शन बहुत एक हैवी या फिर बड़ा वर्ड है। यहाँ पे देखिए फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड लिटरली अगर हम देखें तो ब्लॉक करने की बात करता है। अब आजकल तो बहुत एक ट्रेंड चला हुआ है, ज़रा सी लड़ाई होती नहीं है, बच्चे दूसरे जन को ब्लॉक कर देते हैं। तो कुछ taurus और उनके Partner के लिए ये भी हो सकता है, या तो taurus आप उनको सोशल मीडिया पे ब्लॉक कर रहे हैं या वो आपको सोशल मीडिया पे ब्लॉक कर रहे हैं। और अगर ऐसा नहीं हो रहा तो you know एक उतनी बातचीत आपकी नहीं हो रही है, या फिर किसी भी लेवल पे एक दूसरे को इग्नोर कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं, अपनी चीज़ों में इंक्लूड नहीं कर रहे हैं, क्योंकि taurus ये कार्ड आपके लिए है। तो या तो आप ऐसा Partner की तरफ से महसूस कर रहे हैं, आपकी एनर्जीज Partner के लिए हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। देखिए आपके Partner के लिए सबसे पहले कार्ड्स हैं witness and two of pentacles reverse. Witness का कार्ड कहता है कि मई स्टार्टिंग में आपके Partner थोड़ा सा पॉज लेते हुए दिख रहे हैं और एक जैसे बोलते हैं ना ऑब्जर्वेंट मोड में जाते हुए दिख रहे हैं, जहाँ पे चुपचाप बैठ के देख रहे हैं क्या हो रहा है, क्या आप कर रहे हैं, और हर चीज़ को जैसे बोलते हैं नोट डाउन करते जा रहे हैं अपने माइंड में। बहुत एक साइलेंट मोड में रह के डीपर लेवल के लिए आपको ऑब्जर्व कर रहे हैं, Relationship को ऑब्जर्व कर रहे हैं, या ये भी हो सकता है अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस जो उनके मन में आपके लिए हैं उनको ऑब्जर्व कर रहे हैं, उनको और ज़्यादा जानना चाह रहे हैं। और शायद इसीलिए टू ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है बहुत ऑन एंड ऑफ वाली उनकी एनर्जीज रह रही हैं। किसी दिन बहुत अच्छी तरीके से बात करेंगे, किसी दिन इतनी अच्छी तरीके से बात नहीं करेंगे। ये कुछ taurus के Partner के लिए हो सकता है, कुछ के लिए हो सकता है इस Relationship से रिलेटेड कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेना चाह रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है ना तो पूरी तरीके से Relationship में आ रहे हैं ना जा रहे हैं, तो बहुत up and down, in and out वाली एनर्जीज Partner की तरफ से रह सकती हैं। एंड मिड मई में फाइनली वो अपने लिए स्टैंड लेते हुए दिख रहे हैं, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि इन इन एंड आउट वाली एनर्जी से बाहर निकल के सॉलिड एक डिसीजन लेते हुए दिख रहे हैं, सॉलिड एक चॉइस लेते हुए दिख रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड बहुत कॉन्फिडेंटली, बहुत असर्टिवली एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। अब ये देखिए डिसीजन चॉइस सब taurus के Partner के लिए डिफर करेगा। डीपर लेवल का कार्ड देखते हैं, वो हमें क्लैरिटी देगा। तो यहाँ पे देखिए नो इन Love लिखा हुआ है, तो हो सकता है कि देखिए हमने अभी देखा taurus आपकी भी एनर्जीज बहुत ग्रेट नहीं हैं। कितनी बारी क्या होता है ना, हम सामने वाले को देख रहे होते हैं, उसकी गलतियां भी हमें दिख रही होती हैं, लेकिन हम खुद को नहीं देख पाते हैं। हम अपनी जो भी इश्यूज हैं, जो भी मिस्टेक्स हैं, mistake is again a very very you know big word, जो हमारी तरफ से कुछ भी एक बिहेवियर है, एटीट्यूड है, हम उसको नहीं देख पाते हैं, जिसका एक रिजल्ट Partner की एनर्जीज हो सकता है या Partner का कोई बिहेवियर आपका बिहेवियर का आउटकम हो सकता है। तो जो भी रीज़न रहे, नो इन Love का कार्ड कहता है मन ही मन उनको ऐसे लग सकता है कि बस इस Relationship में ना आगे बड़े चैलेंजेस हैं, बड़े इश्यूज हैं। अब देखिए मैं ये नहीं कह रही कि वो इस Relationship से जा रहे हैं, आपका ब्रेकअप हो रहा है, वो एंड कर रहे हैं, मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह रही। बहुत सारे थॉट्स हमारे मन में आते रहते हैं और हर थॉट पे हम एक्शन नहीं लेते हैं, हर थॉट हमारा सच नहीं होता है। तो यहाँ पे वन ऑफ द थॉट यहाँ पर मिड मई के लिए उनकी एनर्जीज हो सकती हैं जहाँ पे वो बहुत ज़्यादा Relationship में नहीं आगे बढ़ना चाह रहे हैं या फिर अपनी तरफ से बहुत एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेना चाह रहे हैं। या देखिए ये भी हो सकता है उनको लग रहा है कि इस Relationship का कोई फ्यूचर नहीं है, तो उसी हिसाब से वो एक्शन इनिशिएटिव्स अपनी पर्सनल लाइफ में लेना चाह रहे हैं। और देखिए ऐसा वो कोशिश तो कर रहे हैं, कहीं यहाँ पे कोहेजन का कार्ड कहता है कि आपसे अलग नहीं हो पा रहे हैं मन ही मन और डीपर लेवल के लिए। सरफेस लेवल के लिए पेज ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि उनकी भी इमेच्योर एनर्जीज रह सकती हैं, जहाँ पे ओवर या तो एंथुजियास्टिक एक्साइटेड किसी चीज़ को लेकर हो जाते हैं, या फिर एकदम से ही उनका एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट लो हो जाता है। तो देखिए आपकी हमने मई स्टार्टिंग में इमेच्योर एनर्जीज देखी, आपके Partner की हमने एंड मई में इमेच्योर एनर्जीज देख रहे हैं। तो एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बोलूँगी taurus कि अगर आप पाएँ ये बचकानी सी एनर्जीज, इमेच्योर एनर्जीज, तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि ये जो भी इश्यूज आप दोनों के बीच में अगर हो रहे हैं उसका बहुत बड़ा रीज़न रह सकता है। और कहीं देखिए कभी बहुत ज़्यादा एक्शन इनिशिएटिव्स हो सकता है लें, कभी ना लें, जो भी वो सरफेस लेवल के लिए कर रहे हैं, मन ही मन कहीं वो आपके साथ रहना चाहते हैं, आपका साथ अपनी लाइफ में चाहते हैं, आपसे अलग नहीं होना चाहते हैं। और यहाँ पे कुछ taurus के Partner के लिए ये भी हो सकता है कि किसी बात को बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं, किसी चीज़ को वो छोड़ नहीं रहे हैं, एक ज़िद उन्होंने पकड़ी हुई है। और अब देखते हैं कि मई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मई स्टार्टिंग के लिए सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड बहुत क्लियरली कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक एस्केपिज्म वाली एनर्जीज में है, यानी कि सामने से अपफ्रंट होकर चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं, थोड़ा सा फिर से मैं कहूँगी अवॉइड कर रहे हैं, और कहीं आप दोनों में से किसी एक के इंटेंशन मोटिव भी हो सकता है उतने अच्छे ना हो, क्योंकि सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहीं चीटिंग की भी बात करता है। और दूसरी चीज़, ये कार्ड कहीं मैनिपुलेट भी करने की बात करता है, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील करने की बात करता है। तो इसी तरीके की एनर्जीज कहीं मई स्टार्टिंग के लिए आप लोगों के लिए रहती हुई दिख रही हैं। डीपर लेवल के लिए वेटिंग का कार्ड कहता है जो भी सरफेस लेवल में हो रहा है, कहीं मन ही मन आप दोनों किसी चीज़ का वेट कर रहे हैं। कभी-कभी हमें लगता है ना शायद Partner का मूड ठीक नहीं है, थोड़ा सा इंतज़ार कर लेते हैं, थोड़ा उनको टाइम दे देते हैं, सब ठीक हो जाएगा। तो ये एक इंतज़ार हो सकता है, कुछ के लिए हो सकता है। अगर किसी भी लेवल पे डिस्टेंस आया है तो दूसरे जन की तरफ से action initiative, message, phone call का इंतज़ार कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है राइट टाइम का इंतज़ार कर रहे हैं। तो देखिए मन ही मन किसी चीज़ का इंतज़ार आप दोनों करते हुए दिख रहे हैं एंड इन द प्रोसेस या इन द मीन टाइम कहीं अपफ्रंट होके चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए कुछ के लिए ये भी हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस उतने फेवरेबल नहीं हैं और इसलिए थोड़ा सा एस्केपिज्म वाली एनर्जीज हैं। एंड देखिए मिड मे के लिए knight of wands reverse and receptivity के कार्ड्स कहते हैं अगर आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक ट्रैवल करना चाह रहे हैं तो ट्रैवल प्लान्स डिले हो सकते हैं, पोस्टपोन हो सकते हैं, उनसे रिलेटेड इश्यूज मसले हो सकते हैं। और अगर आप दोनों में से कोई एक इस Relationship से मूव ऑन करना चाह रहे हैं या फिर कुछ भी स्टक इस Relationship में है या स्टक फील कर रहे हैं, उसमें से बाहर निकलना चाह रहे हैं तो नहीं निकल पा रहे हैं। फिर से मैं क्लियर कर दूं, अगर ट्रैवल करना चाह रहे हैं तो ट्रैवल से रिलेटेड प्रॉब्लम्स, इश्यूज छोटे मोटे रह सकते हैं। अगर इस Relationship से मूव ऑन करना चाह रहे हैं, आगे बढ़ना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। अगर Relationship में स्टक एनर्जीज हैं, बहुत अटका हुआ महसूस कर रहे हैं, उससे बाहर निकलना चाह रहे हैं, नहीं निकल पा रहे हैं। डीपर लेवल के लिए रिसेप्टिविटी का कार्ड कहता है कि शायद आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक उतना एफर्ट भी नहीं कर रहे हैं। मतलब होता है ना कितनी बारी हम चाहते तो हैं कि हम आगे बढ़ें, ग्रोथ और प्रोग्रेस हो, लेकिन हम अपनी तरफ से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे होते हैं। तो रिसेप्टिविटी का कार्ड कहीं बहुत एक पैसिव एनर्जीज़ की बात करता है। और देखिए इस टाइम पीरियड में एक एंग्शियस एनर्जीज़ भी इस Relationship में रह सकती हैं, एक you know anxiety सी भी आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस कर सकते हैं। और देखिए इस चीज़ को सुन के परेशान ना हो, क्योंकि मिड मे के लिए नेगेटिव कार्ड नहीं है ये कार्ड, सिर्फ जैसे हम लोगों को हो ही जाती है कितनी बारी छोटी मोटी एंजाइटी, छोटी मोटी एक एंग्शियस एनर्जीज, उसकी बात करता है। एंड मे के लिए जजमेंट रिवर्स का कार्ड कहता है कि कुछ चीज़ों को एंड करके एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं और नहीं कर पा रहे हैं। तो कहीं देखिए मई मंथ में ओवरऑल के लिए मैं देखूं तो स्टक एनर्जीज रह सकती हैं। कहीं आप लोगों को ऐसा लग सकता है कि जो भी हो रहा है वो आप दोनों के लिए या फिर आप दोनों में से किसी एक के लिए फेयर नहीं है, ये जस्टिस नहीं है और अनफेयर एनर्जीज महसूस कर रहे हैं। मूवमेंट मिड मे में चाह रहे हैं नहीं हो रही है और इसीलिए या फिर अदरवाइज एंड मे में काफ़ी स्टक महसूस करते हुए दिख रहे हैं। फिर से कहूँगी किसी चीज़ को एंड करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं। यहाँ पे कोई भी चीज़ हो सकती है कुछ के लिए, या फिर मैं कहूँगी इक्का दुक्का taurus के लिए Relationship हो सकता है और कुछ के लिए हो सकता है जो भी इश्यूज़ मसले इस Relationship में चल रहे हैं, या फिर ओवरऑल के लिए अगर हम देखें जो भी इश्यूज़ मसले इस Relationship में चल रहे हैं उनको एंड करके नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। डीपर लेवल के लिए फैमिली का कार्ड कहता है या तो फैमिली की इंटरफेरेंस, फैमिली की इन्वॉल्वमेंट की वजह से इशूज़ या मसले हो रहे हैं, या फिर इस टाइम पे आपकी फैमिली आपको काफ़ी सपोर्ट कर रही है। तो ये था taurus आप लोगों के लिए मई 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।